दोस्तों, मैं हूं Aman Kaushik और कुछ नई फाइट्स अनाउंस हो रही हैं। कल बताया कि इंटरव्यू में Dana white ने कि वो ट्राई कर रहे हैं Dan Hooker versus Michael Chandler fight के UFC 257 को मेन इवेंट के लिए, जो कि एक बहुत ही बड़ी न्यूज़ है। मेन इवेंट आपका है obviously Conor McGregor versus Dustin Poirier और उसके नीचे एक और light weight fight Hooker versus Chandler. क्योंकि ये एक इतनी बड़ी फाइट है, Conor McGregor फाइट इतनी, इतनी बड़ी फाइट है, एक सेंस बनता है यूएफसी के लिए एक बैकअप फाइट वहाँ पे होना। आपको याद होगा जब फाइट हुई थी khabib की और गेची की, तो उसके लिए Michael CHANDLER बैकअप फाइटर थे। उन्होंने पूरा वेट कट किया था, उन्होंने पूरा अपना वेइन भी किया था और वो रेडी थे इन केस कोई फाइटर उस फाइट से बाहर हो जाता है। ऐसा नहीं हुआ तो तब से वो वेट कर रहे थे नेक्स्ट फाइट का। अगर आप जानते हैं इस चैनल को कुछ कुछ टाइम से, तो आपको याद होगा आपको कि मैं पहले ही कह रहा था कि को मेन इवेंट है इस फाइट के, इसके अंदर Michael CHANDLER तो होंगे होंगे और यहाँ पे हो, या तो होंगे गेची या होंगे HOOKER। मेरा एक मन ये था कि अगर, अगर बाई चांस जो टोनी फाइट है वो बुक नहीं हो पा, हो पाती, जो कि वर्सेस चार्ल्स ओलिवेरा, तो शायद टोनी यहाँ पे खेलते अगेंस्ट चैंडलर, बट क्योंकि जल्दी थी टोनी को फाइट करने की और वहाँ पे तो एक टाइम स्लॉट उनके लिए खुला था, तो वो फाइनल फाइट वहाँ पे की। और अब ऑब्वियसली जब गेची फाइट नहीं बुक हो पाई, एक न्यूज़ ये भी आ रही थी कि शायद कि जो Michael CHANDLER है उनके लिए फाइट बुक की जा रही है अगेंस्ट चार्ल्स ओलिवेरा, जो कि बहुत ही अच्छी फाइट होती, क्योंकि दोनों ही फाइटर का बहुत ही अच्छा ग्राउंड गेम है। अगर आप नहीं जानते कौन है Michael CHANDLER, और चूँकि जस्ट अभी नए नए आए हैं बेलाटोर से, तो उनका जो ग्राउंड गेम है बहुत ही अच्छा है। Dan HOOKER थोड़े से टॉल हैं कंपेयर टू चैंडलर, तो मेरे हिसाब से थोड़ा सा होगा एडवांटेज अगर ये फाइट ग्राउंड पे जाती है तो। Dan HOOKER ट्राई करेंगे कि ये फाइट है ये बिल्कुल you know feet पे रहे, स्टैंड अप गेम खेलें, स्ट्राइक पंचेस एक्सचेंज करें, किक्स एक्सचेंज करें, बट ऑब्वियसली अगर ट्राई करेंगे चैंडलर की फाइट ग्राउंड पे जाएँ, और ग्राउंड पे बहुत टफ है Michael CHANDLER, तो ये बहुत ही इंटरेस्टिंग फाइट है। अगर वैसे बात करें ओवरऑल पिक्चर में, तो अभी हमारे पास क्या है, हमारे पास रैंकिंग है, हमारे पास नंबर वन पे है Justin Gaethje after his loss with Khabib, number दो पे हमारे पास है डस्टिन पोरिये, नंबर तीन पे चार्ल्स ओलिवेरा पहुंच गए हैं। लास्ट फाइट उनकी थी वर्सेस टोनी फर्गसन, उनको हराने के बाद नंबर तीन पे पहुंच गए हैं। नंबर चार पे है Conor McGregor, नंबर पाँच पे है टोनी फर्गसन, नंबर छः पे है Dan HOOKER. तो ये है हमारी करंट रैंकिंग। और I think अगर अभी भी जो साफ नहीं है पिक्चर क्या है khabib की, वापस आ रहे हैं नहीं आ रहे हैं, एक उनका जो इंटरव्यू आया था उसमें बहुत ही कन्फ्यूजन था कि वो कह रहे थे कि जो विनर होगा Conor versus Dustin Poirier fight, वो खेलेगा बेल्ट के लिए या वो चैंपियन होगा। कन्फ्यूजन बताया Dana white ने कि नहीं, वो ये का मतलब नहीं था, वो कह रहे थे कि जो लड़ेगा इसमें से, जो, जो इसमें जीतेगा फाइटर वो बेल्ट के लिए खेलेगा। बहुत कन्फ्यूजन है, बहुत कन्फ्यूजन है। बट एनीवे, जब तक ये साफ़ होती कन्फ्यूजन जो कि साफ़ होगी, जब तक मिलेंगे Dana white, तब तक ये एक बहुत ही अच्छा कार्ड बन गया है। ऑब्वियसली uh, इस फाइट्स के, इस फाइट से पहले भी हमारे पास खुद और अच्छी फाइट्स हैं। अगर देखें हमारे पास जो कि यूएफसी वेबसाइट है, uh, हमारे पास ऑब्वियसली जो पहले जो फाइट होने वाली थी हमजत वर्सेस लियोन एडवर्ड्स, अब वहाँ पे पहुँच गई है नील मैग्नी वर्सेस Michael किएसा, जो कि बहुत ही अच्छी फाइट है वेल्टरवेट डिवीजन में। फिर हमारे पास है ओके, अभी डेट थोड़ी उल्टी पुल्टी हो गई है। पहली फाइट होगी हमारे पास Max Holloway versus Calvin Kattar Jan seventeen को, फिर होगी fight Michael Chiesa versus Neil Magny, और फिर हमारे पास होगी नंबर तीसरी फाइट कार्ड है होगा obviously Dustin Poirier versus Conor McGregor. तो ये हमारे पास फाइट हैं जो कि होगी उस पूरी फाइट वीक में। ये पूरा जो फाइट वीक होगा जिसमें तीन फाइट कार्ड हैं, पहला फाइट कार्ड होगा Max Holloway versus Calvin Kattar, फिर होगा नंबर टू फाइट कार्ड वो होगा नील मैग्नी वर्सेस माइकल किएसा जो कि पहले होने वाला था हमजत वर्सेस लियोन एडवर्ड्स, और नंबर तीन जो फाइट होगी उस, उस वीक में वो फाइट कार्ड होगा वो होगा obviously Conor McGregor versus Dustin Poirier. एक बहुत ही अच्छा फाइट वीक। तो दोस्तों ये था मेरे न्यूज़ कि कैसे अब ट्राई कर रही है यूएफसी बुक करने के लिए Dan Hooker versus Michael Chandler. इसके अलावा भी बहुत सारी फाइट्स जो कि अब तक अनाउंस नहीं हुई हैं और होने वाली हैं, हम उसमें वीडियो बनाते रहेंगे और आगे आप देखते रहिएगा।